हेलो, नमस्कार, जय हिंद। हम लोग साइंस में Biology टॉपिक्स को पढ़ने वाले हैं और देखते हैं कि Biology में पढ़ना क्या है, कौन कौन से टॉपिक है, इसके बारे में अभी देखते हैं। Biology जीव विज्ञान। दरअसल बेसिकली Biology को दो भागों में बांटा जाता है। एक जंतु विज्ञान जूलॉजी, जिसमें जंतुओं और उससे संबंधित क्रियाकलापों का अध्ययन किया जाता है, और एक है वनस्पति विज्ञान बॉटनी, जिसमें पेड़ पौधों वनस्पतियों और उससे संबंधित क्रियाकलापों का अध्ययन किया जाता है। ये दोनों जीव विज्ञान Biology के पार्ट्स हैं, एक जंतु विज्ञान और दूसरा वनस्पति विज्ञान बॉटनी। जंतु विज्ञान के जनक हैं अरस्तु। जंतु विज्ञान के जनक अरस्तु हैं, जिन्होंने जंतु विज्ञान के बारे में बहुत सारे जीव जंतुओं के बारे में, लगभग पाँच सौ से अधिक जीव जंतुओं के बारे में अपनी बुक है इनकी हिस्टोरिया एनिमेलिया। इस बुक में हिस्टोरिया एनिमेलिया में बहुत सारे जंतुओं के बारे में उनके अध्ययन किया और उनका वर्गीकरण इत्यादि इस Historia of Animalia, Historia Animalia में वर्णन किया इन्होंने अरस्तु ने। इसलिए अरस्तु को जंतु विज्ञान जूलॉजी का जनक कहते हैं, फादर ऑफ जूलॉजी। इसी प्रकार से वनस्पति विज्ञान के बारे में इन्होंने अध्ययन किया था, ये थियोफ्रेस्टस ने। इनकी बुक है हिस्टोरिया प्लांटेरम। हिस्टोरिया प्लांटेरम इस बुक में इन्होंने इसका वर्णन किया था, बहुत सारे जीव बहुत बहुत सारे पादपों का वर्गीकरण किया था, उनकी संरचना इत्यादि के बारे में अध्ययन किया था। इसलिए इनको वनस्पति विज्ञान का जनक, फादर ऑफ बॉटनी कहा जाता है थियोफ्रेस्टस के। तो <clears throat> जंतु विज्ञान के जनक कौन है? अरस्तु हैं। और वनस्पति विज्ञान विज्ञान के जनक हैं थियोफ्रेस्टस। यहाँ प्लांट, प्लांट इस शब्द में आया है, इनकी बुक है थियोफ्रेस्टस में हिस्टोरिया या प्लांट्स, प्लांटेरम। हिस्टोरिया history शब्द से बना है और प्लांटे, प्लांट का मतलब वनस्पति, बॉटनी से लिया गया है। और इसी प्रकार से अरस्तु की जो बुक है हिस्टोरिया ऑफ एनिमिलिया, यहाँ शब्द है एनिमल, हिस्टोरिया ऑफ एनिमिलिया में एनिमल शब्द है, तो ये एनिमल यानी कि जंतु विज्ञान से लिया गया है। तो ये जंतु विज्ञान के जनक हैं, वो वनस्पति विज्ञान के जनक हैं। जंतु विज्ञान में जंतु विज्ञान या जूलॉजी में इन सब टॉपिक्स का अध्ययन करना होता है। जंतु विज्ञान में मुख्य रूप से इन जो टॉपिक्स हैं, तंत्र सिस्टम के बारे में अध्ययन करना, वहीं जंतु विज्ञान के अंतर्गत आता है, जूलॉजी के अंतर्गत आएगा। सबसे पहले कोशिका का अध्ययन करेंगे। कोशिका में शरीर, हमारा शरीर सिर्फ कोशिका से ही बना हुआ है।
बहुत सारी कोशिकाओं से मिलकर बनाता है और सभी कोशिकाएँ एक जैसे कार्य नहीं करती, अलग-अलग कोशिकाओं की संरचना भी अलग-अलग होती है, उनका कार्य भी अलग-अलग होता है, इसलिए उनकी संरचना अलग-अलग होती है। तो किस कोशिका के किस प्रकार की संरचना है, वो किस प्रकार से रहेगी, इसके बारे में चैप्टर आएगा ऊतक टिश्यू, यानी कोशिकाओं की संरचना के बारे में अध्ययन करना, टिश्यू ऊतक, यानी कि कोशिका ऊतक क्या है, बहुत सारी कोशिकाओं का समूह है जो एक निश्चित कार्य करने के लिए विभेदित हो जाता है, उसी को ऊतक कहते हैं। तो ऊतक के बारे में अध्ययन करेंगे। उसके बाद जंतु वर्गीकरण के बारे में अध्ययन करेंगे। जंतु वर्गीकरण को कितने रूपों में बांटा गया है, ये कौन कौन से होते हैं, मोनेरा क्या है, मोनेरा, कवक, पादप, जंतु और पादप क्या होता है, इन सब के बारे में अध्ययन करेंगे। तो ये जंतु वर्गीकरण कहलाएगा। आहार एवं पोषण, जंतुओं को अथवा मुख्य रूप से मनुष्य को आहार, किस आहार की जरूरत होती है और उसके पोषण के लिए, अच्छे पोषण के लिए कौन-कौन से मिनरल्स की आवश्यकता होती है, कौन-कौन से मिनरल्स चाहिए उसे, कि आहार में क्या-क्या रहना जरूरी है, इसके बारे में अध्ययन करेंगे आहार एवं पोषण चैप्टर में। उसके बाद मानव रोग, ह्यूमन डिजीज, मनुष्य में कौन-कौन से रोग होते हैं, किस प्रकार के रोग होते हैं, वो रोग किस प्रकार से होते हैं, जीवाणु से होते हैं, विषाणु से होते हैं, कवक से होता है, किस चीज़ से होता है, तो उन रोगों के बारे में अध्ययन करेंगे। कौन सा रोग आनुवंशिक है, कौन सा रोग अर्जित रोग है, तो इसके बारे में, रोगों के बारे में अध्ययन करना ह्यूमन रोग डिसीज, ह्यूमन डिजीज या मानव रोग में आएगा। उसके बाद कंकाल एवं पेशी तंत्र, हमारा संसीर संसार, हमारा शरीर हड्डियों के एक ढांचे से बना हुआ है और हड्डियों के उस ढांचे को कंकाल कहते हैं, जो हड्डियों को एक निश्चित आकृति प्रदान करता है। तो वो कंकाल में कौन-कौन सी हड्डियां कहाँ है, कौन सी सबसे बड़ी, कौन छोटी इत्यादि के बारे में, यानी कि हड्डियों के बारे में अध्ययन करना कंकाल तंत्र कहलाता है, स्केलेटल सिस्टम। और हड्डियों के साथ हड्डियों के बाहर मांसपेशियां जुड़ी हुई है, मांस जुड़ा हुआ है, तो मांसपेशियों के बारे में अध्ययन करना वो पेशीय तंत्र कहलाता है, मस्कुलर सिस्टम। तो इनको दोनों को एक ही साथ पढ़ेंगे, कंकाल एवं पेशी तंत्र नाम से, स्केलेटन एंड मसल सिस्टम। इसके बाद है परिसंचरण तंत्र। परिसंचरण तंत्र में पढ़ेंगे कि <clears throat> सर्कुलेटरी सिस्टम, हमारे शरीर में किस किस चीज़ का परिसंचरण होता है। मुख्य रूप से रुधिर, ब्लड का परिसंचरण होता है और लसिका का परिसंचरण होता है। तो ब्लड के, ब्लड के बारे में मुख्य रूप से ब्लड है, रुधिर है, तो परिसंचरण तंत्र में ब्लड के बारे में और उससे संबंधित क्रियाकलापों के बारे में, ब्लड कहाँ से आता है, कहाँ जाता है, किस प्रकार शुद्ध होता है, अशुद्ध रक्त कहाँ से आता है।
उसका हृदय का क्या कार्य है, इसके बारे में, इस सब के बारे में कितने चैम्बर होते हैं इत्यादि के बारे में अध्ययन करना परिसंचरण तंत्र कहलाएगा। रुधिर किन से मिलकर बना होता है, लाल रक्त कणिकाएं, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स क्या होती है, प्लाज्मा क्या होता है, सबके बारे में अध्ययन करेंगे इसी चैप्टर में, रुधिर संबंधित सभी चीज़ का। उसके बाद लसिका तंत्र, हमने बताया परिसंचरण दो प्रकार, दो चीज़ों का होता है, एक रुधिर का, एक लसिका का। लसिका क्या होता है उस समय बाद में देखेंगे, अभी फिलहाल इतना जान लें कि लसिका छना हुआ रुधिर ही होता है, यानी कि ऐसा ब्लड जिसमें कणिकाएं नहीं है, जिसमें आरबीसी डब्ल्यूबीसी नहीं है, तो ऐसा ब्लड जिनमें कणिकाएं नहीं होती हैं उनको ही लसिका कहा जाता है। छोटा सा चैप्टर है, लसिका के बारे में पढ़ेंगे। इसके बाद है पाचन तंत्र, डाइजेस्टिव सिस्टम। जो भोजन हम खाते हैं शरीर में वो किस प्रकार से, वो हम खाते क्या हैं, जो हम भोजन में शरीर में खाते हैं वो मुख्य रूप से साइंस की लैंग्वेज में क्या क्या खाते हैं, और वो खाते हैं तो जाकर कहाँ डाइजेस्ट होता है, कहाँ पचता है, कहाँ किस, कहाँ पर पचाने के लिए किस एंजाइम की जरूरत होती है, किस प्रकार से पचता है, उसके बारे में स्टडी करेंगे पाचन तंत्र, डाइजेस्टिव सिस्टम में। उसके बाद प्रतिरक्षा तंत्र, प्रतिरक्षा इम्यून सिस्टम। अगर हमारे शरीर में बीमारियां आ जाए या बाहर कोई बीमारी फैल जाए तो उस बीमारी के प्रति अथवा कोई रोगाणुनाशक हमारे शरीर में एंट्री कर जाए तो उस रोगाणुनाशक के प्रति हमारे शरीर का इम्यून सिस्टम कैसे लड़ता है, यानी कि हमारे शरीर उससे प्रतिरक्षा अपनी कैसे करती है। इसमें तीन डिफेंस होते हैं, first line of first line of defence, second line of defence, third line of defence. इसके बारे में इसी में अध्ययन करेंगे क्या होता है first line, second line, third line. तो तीन लाइन ऑफ डिफेंस में प्रतिरक्षा होती है शरीर की, तो प्रतिरक्षा तंत्र, इम्यून सिस्टम क्या होता है, इसके बारे में अध्ययन करेंगे। इसके बाद तंत्रिका तंत्र है, नर्वस सिस्टम। तंत्रिका मस्तिष्क से संबंधित होता है तंत्रिका। तो तंत्रिका तंत्र में मस्तिष्क, दिमाग जो होता है मस्तिष्क, मस्तिष्क कितने प्रकार का होता है, कितने भाग हैं मस्तिष्क के, उनके कौन कौन से भाग हैं और उस उन भागों का क्या क्या कार्य है, वो क्या कार्य करता है, किस कार्य के लिए वो बना है, कौन सा कार्य एक्टिवेट करता है, कौन सी संवेदनाओं ग्रहण करता है, तो इसके बारे में अध्ययन करना तंत्रिका तंत्र कहलाता है। श्वसन तंत्र, रेस्पिरेटरी सिस्टम। जब हम सांस लेते हैं तो बाहर से बहुत सारी गैसें होती हैं, एक गैसें तो होती नहीं है, उसमें से बहुत सारी गैसों में से ऑक्सीजन को ही अलग कर लेते हैं हम। तो ऑक्सीजन बहुत सारी गैसें अंदर जाती है, उसमें से ऑक्सीजन अलग कैसे हो जाती है, किस प्रकार से अलग होती है, क्या कार्य है, इसके बारे में अध्ययन करेंगे। और ऑक्सीजन अलग होती है, कौन अलग करता है, फेफड़ों के क्या कार्य हैं, और कार्बन डाइऑक्साइड अलग कैसे होता है, फिर वो रुधिर में ब्लड में मिल कैसे जाता है ऑक्सीजन, इसके बारे में अध्ययन करना है। तो श्वसन तंत्र के बारे में अध्ययन करेंगे।
उसके बाद उत्सर्जन तंत्र, एक्सक्रेशन सिस्टम, जो कुछ भी हम खाते पीते हैं वो उसके बारे में अध्ययन करना पाचन तंत्र कहलाता है। लेकिन वो खाते पीते हैं जो कुछ भी, तो वो जब हम खाते हैं तो वो मलमूत्र के रूप में, खाते पीते मलमूत्र के रूप में जो बाहर निकलता है वो किस प्रकार से, वो कहाँ से अलग होता है, कौन सिस्टम से अलग होता है, किस प्रकार से अलग होता है, और वो क्या क्या होता है, उसमें क्या किस चीज़ की अनुपस्थिति होती है कि वो अलग होता है, शरीर से बाहर कर देता है, इसके बारे में एक्सक्रेशन सिस्टम, उत्सर्जन तंत्र में पढ़ना है। उसके बाद अंतःस्रावी तंत्र, बहुत सारे हमारे शरीर में हार्मोन्स रिलीज होते हैं, वो हार्मोन्स कहाँ से रिलीज होते हैं? बहुत सारे ऐसे हार्मोन्स हैं जो आवाज़ को नियंत्रित करते हैं, जो बहुत सारे लंबाई को नियंत्रित करते हैं, त्वचा में को नियंत्रित करते हैं, बहुत सारे चीज़ क्रियाओं को नियंत्रित करते हैं शरीर में। तो वो हार्मोन्स कहाँ से नियंत्रित होते हैं, उन्हें कौन नियंत्रित करता है, रिलीज कहाँ से होते हैं, उनका कार्य क्या है, हार्मोन्स कितने प्रकार के होते हैं और जिस अंग से वो रिलीज होते हैं उन्हें क्या कहते हैं, वो कितने प्रकार के होते हैं, इसके बारे में अध्ययन करना अंतःस्रावी तंत्र, एंडोक्राइन सिस्टम कहलाता है। उसके बाद प्रजनन तंत्र, रिप्रोडक्शन क्या है, प्रजनन किस प्रकार से होता है, मेल फीमेल के मिलने से अंडा और शुक्राणु के एक साथ निषेचन हो जाने से किस प्रकार से गर्भधारण होता है और किस प्रकार से प्रजनन की क्रिया संपूर्ण होती है, और इस प्रकार से एक नए जन्म का एक नए जीव का उत्पत्ति, एक नए जीव की उत्पत्ति, एक नया जन्म किस प्रकार से होता है, इसके बारे में प्रजनन तंत्र रिप्रोडक्टिव सिस्टम में पढ़ने को मिलेगा। तो ये पूरा चैप्टर, ये पूरा टॉपिक्स जो है जंतु विज्ञान जूलॉजी से संबंधित है। उसके बाद वनस्पति विज्ञान आ जाएगा, बॉटनी। वनस्पति विज्ञान में आनुवांशिकी के बारे में पढ़ेंगे, जेनेटिक्स के बारे में। जेनेटिक्स के बारे में कि मटर के पौधा, मटर के पौधा को भी को से एक नया प्रजाति अपनाएंगे तो मटर की ही क्यों होता है, लंबा कब होता है, छोटा कब होता है, डीएनए का क्या कार्य है, जीन किस प्रकार से प्रभाव अपना प्रभावी लक्षण क्या होता है और प्रभावी लक्षण क्या होता है, इसके बारे में आनुवंशिकी के बारे में, जेनेटिक्स के बारे में अध्ययन करेंगे। ये दोनों के लिए है, जंतु विज्ञान और वनस्पति विज्ञान दोनों के लिए है, लेकिन ज़्यादा वनस्पति विज्ञान पर ही इसका प्रयोग किया गया है, मटर के पौधों पर प्रयोग किया किया गया था, तो इसलिए आनुवंशिकी को इसी में बॉटनी में ही पढ़ लेंगे, वनस्पति विज्ञान में ही पढ़ लेंगे। पादप वर्गीकरण, उसके जिस प्रकार से जंतुओं का वर्गीकरण किए थे, जंतु कितने प्रकार के होते हैं, उसी प्रकार से पादपों का वर्गीकरण करेंगे, पादप कितने प्रकार के होते हैं, हेलोफाइटा, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा क्या होता है, और उसके बाद मोनोकोट, डाइकोट, ये सब क्या होते हैं, एंजियोस्पर्म, जियोस्पर्म, ये सब क्या होते हैं, ये पादपों का वर्गीकरण है और किस प्रकार से ये वर्गीकरण किया जाता है देखेंगे। उसके बाद पादप आकारिकी है। आकारिकी का मतलब कि बाहरी आवरण का अध्ययन करना। तो पादप के बाहरी बाहरी आवरण यानी कि पादप का वृक्ष, तना, पत्ती, जड़, इसके बारे में अध्ययन करना, यानी कि बाहरी आवरण के बारे में अध्ययन करना पादप आकारिकी कहलाता है। जो बाहरी का मतलब कि जो दिखाई देता है, पौधों को क्या देख सकते हैं हम, पादप, तना, जड़, पत्ती इत्यादि देख सकते हैं, तो उनके बारे में अध्ययन करना पादप आकार की कहलाता है। पादप पोषण, पादप पोषण, पौधे अपने भोजन बनाते हैं तो उसमें क्या क्या लेते हैं, पौधों को मिट्टी से क्या क्या प्राप्त करते हैं, किस किस प्रकार के मिनरल्स की पौधों की जरूरत होती है, माइक्रोन्यूट्रिएंट्स क्या होते हैं, माइक्रोन्यूट्रिएंट्स क्या होते हैं, इसके बारे में पादप वर्गीकरण में अध्ययन करेंगे। और एक होगा और होगा पादप हार्मोन, प्लांट हार्मोन। तो पादप हार्मोन, प्लांट हार्मोन्स के बारे में अध्ययन करना। जिस प्रकार से जंतुओं में हार्मोन्स विभिन्न क्रियाकलापों को नियंत्रित करते हैं, उसी प्रकार से पौधों में भी विभिन्न क्रियाकलापों को नियंत्रित करते हैं। कुछ लंबाई वृद्धि करने वाले हार्मोन्स होते हैं और कुछ लंबाई को कम करने वाले हार्मोन्स होते हैं। अगर लंबाई को कम करने वाले हार्मोन्स रुक जाएं, नॉन रिलीज हों, तो लंबाई को वृद्धि करने वाले हार्मोन्स इतने पौधे को बढ़ा देंगे कि वो गिर कर टूट जाएगा। तो मतलब कहने का मतलब कि हर प्रकार के हार्मोन्स होते हैं, उनके बारे में अध्ययन करेंगे, कौन सा हार्मोन्स होता है पौधों में, उसका कार्य क्या है, इसके बारे में पादप हार्मोन्स में अध्ययन करेंगे। तो ये मूल रूप से मुख्य रूप से पांच टॉपिक हैं पादप के लिए, तो वनस्पति विज्ञान के लिए। तो इतना अध्ययन करना है जंतु विज्ञान में, Biology में इन दो चीज़ों को अध्ययन करेंगे, जंतु विज्ञान और वनस्पति विज्ञान। जंतु विज्ञान में कौन कौन से टॉपिक है अभी देखें, और वनस्पति विज्ञान में कौन कौन सा टॉपिक है अभी देखें। तो नेक्स्ट मिलते हैं अब नेक्स्ट एपिसोड में जंतु विज्ञान के साथ और कोशिका चैप्टर के साथ। तो अभी के लिए इतना ही। चैनल को अभी आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, Video को लाइक करें। धन्यवाद।